हेलो बच्यों किसे को अपर अपनी चैनल recording गुरुजी में आज का शोडाइस सेगेंड पार्ट नोन वरबल कम्म्निचिशन यहाँ पढ़र हैं पड़ है मैं अपको यहाँ ओ मैं पढ़ रहे हैं method जी method of communication कम्म्निकेशन। हम जब करते हैं जब दो वेक्ति या information idea यह बात्षित करते हैं किसी company में हम बात करें business relative बातों में तो वो इस माध्यम से करते हैं किस method किस तरीके से करते हैं वो दो तरीके होते हैं एक verbal एक non-verbal जिसमें सब्दों का परियोग होता है वो चाहिए oral हो चाहिए return हो non-verbal का जो अर्थ है वो यह है communication is the transfer of information from one and other most of जो जोसमें जरौत होती है 75% जो communication होते हैं वो होते हैं knowledge के अब से ठीक है अब बात करते हैं कुछ ऐसे भी होते हैं जिसमें non-verbal communication होता है जैसे eye contact करना facial expression देना या tone of voice देना या body language से हम या body posture या motion के थुरू हम किसी भी group of persons में आपस में कुछ share करते हैं जी हां बहुत सारी चीज़ें इसमें आ जाती है अब इसके features कि अगर बात करूं तो physical, aesthetic, symbolic बहुत साचीज आ जाती है फिलाल देखिए मैं आपको communication का एक method है इसमें यह है haptic जैसे आप देख सकते हो handshake कर या यहाँ पर handshake आप करते हो तो यह haptic यह भी एक तरह का non-roll communication है gestures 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 आप जानते हो जैसे अपने अंगली उठाना चुटकी बजाना ठीक है ऐसे किसी को कहना बहुत बढ़ी है एवन एवन तो वह gestures होते हैं यह होते है यह प्रोक्सिमाइज प्रोक्सिमाइज होता है किसी को जैसे हम हाथ फिला देते हैं आओ गले लग जाओ यह क्या है यह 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 ठीक है फेशिल एक्सपेशन किसी को मुझ चुड़ाना कि जितनी भी हमारी इमोजीज है वह सब फेशिल एक्सपेशन ही तो है ठीक है उसके अलावा हम कोई गुसा वगेरा वह सब को अलग है बोडी लेंगवेज में आप कूद के किसी को कूद रहे हो तो समझ जाओ ठीक है ना आ आप ऐसे हिल रहे हो कुछ कर रहे हो ठीक है ना बोडी लेंगवेज से कुछ कर रहे हो जैसे मैं अगर ऐसे कर रहा हूं तो पता लग रहा कि मैं स्टाइल मार रहा हूं मैं अगर ऐसे कर रहा हूं तो इसका मतलब पता लग रहा कि मैं दोड़ लगाने वाला हूं तो यह हमा पहते हैं बदमें वह संजा जा सकता है और इन सब्दों में हम किसी भी तरह के कोई इन चीजों में हम किसी भी तरह के कोई भी सब्द का परियोग नहीं करते there is no words चुकि यहाँ पर किसी words का परियोग नहीं किया जाता तो इसे हम non-verbal communications कह सकते हैं आप समझ गए होंगे वीडियो अच्छे लेगा तो लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना आज हमने non-verbal communications के बारे में पढ़ा है बचो जिसके माध्यम से आप communicate करते हो इसके बहुत सारे तरीके होते हैं बहुत सारे तरीके होते हैं बस आप यह समयलो कर हम सब्द का परियोग कर रहे हैं वह वर्बल है और जब हम किसी सब्द यानि कि वर्ट का परियोग नहीं कर रहे हैं इसारों में बात कर रहे हैं या फिर हम पोस्चर बना रहे हैं या फिर आई कॉन्टेक्ट कर रहे हैं या फिर हम ऐसी मूमेंट कर रहे हैं जिने आप कहोगे तो मैं आपको पढ़ा दूँगा ठीक है ना जैसे ऐसे हम करते हैं तो उसका मलत क्या है विक्ट्री तो ये भी एक तरह का नोन वर्लों कम्म्निकेशन है कुछ भी हो सकता है ठीक है तीन तरह का डिस्टेंस रहता है इससे एक तो पर्सनल डिस्टेंस सोशल और एक पॉब्लिक डिस्टेंस ठीक है अब जो हमारा नेक्स टोपिक होने वाला है आगे जो हम पढ़ने वाले हैं और वो रहने वाला है गाईज आप सब के लिए अच्छे कलर से भी हो जाता है नॉन वर्लों में कर लिए जैसे येलो है येलो जो कलर है वो हैपिनेस जो आ िसकाैक में मिख्शर हो जाता है एंधो जेम ऊस्वां का कलर है ओरेंज तो ऐसी हป गर in ग्रीन ज है इस हार्मोनी फ्रेशनेस फर्टिलिटीज और ग्रोथ इस सबसे देखा जाता है blue color है blue color से sky का color होता है तो इस से depth और stability देखी जाती है तो purple color है purple color से energy of red है तो इस सबसे देखा जाता है तो ये सब चीजे हैं जो आपको बता रहा था अब हम जो next topic पढ़ने वाले हैं बहुत है इंटेलिजेंटी base होने वाला है तो भाई उसके लिए तयार है ना और इस सब में doubt हो तो comment करते रहना क्योंकि आपका comment हमें motivate करता है और आपका एक subscription हमें बहुत फायदा देता है ठीक है तो इस moods भी मैंने आपको बता दिये मैंने बहुत short में क्योंकि यह topic इतने लंबे नहीं है आगे लिए जो topic है most important होने वाला है barriers barrier कहते हैं रुकावट जब हम किसी से communicate करते हैं जैसे आप Hindi में बात करते हो पता लगा सामने वाला south से relate करते हैं तो हिंदी आती नहीं तो क्या आप उसे बात्चीत कर पाओगे नहीं उसे कहते हैं barrier of communication तो उसके बारे में detail video है वो इतना important topic है यह समय लो barrier of communication कुशन आता ही आता है 100% आता है उसे note कर लेना तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए good bye